हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बैटरी सेक्टर की एक काफी जानी मानी, काफी दिग्गज और स्पेसिफिकली बैटरी सेक्टर की किंग कही जाने वाली Exide Industries और BEL यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ में टोटल में नौ ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है IEX limited यानी कि इंडियन एनर्जी एक्सचेंज लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें ढाई परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड फिफ्टी वन रुपीस का था। अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इंडियन एनर्जी एक्सचेंज ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है वन पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में डेढ़ रुपए यानी कि एक रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। डिविडेंड वैल्यू हमें ठीक ठाक देखने को मिल जाती है और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्टी फर्स्ट ऑफ मई यानी कि इकतीस मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है जेके पेपर लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर के ऊपर में हमें साढ़े सात परसेंट की तेजी देखने को मिली, जो कि नो डाउट आज के ट्रेडिंग सेशन के हिसाब से एक काफी बड़ा, एक काफी धमाकेदार मोमेंटम था। और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी सिक्स रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो जेके पेपर ने जो है यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का, जो कि डेफिनेटली अगर आप कंपनी के शेयर के प्राइस के साथ में इसे कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा एक काफी ज्यादा बेहतरीन डिविडेंड यहाँ पे अनाउंस किया गया है। एंड इसी चलते इस कंपनी के शेयर पे इतनी बड़ी रैली हमें देखने को मिली और साथ ही साथ में कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स भी काफी ज्यादा स्ट्रांग आए। इसी चलते इतना बड़ा मोमेंटम आज के ट्रेडिंग सेशन में हमें जेके पेपर के शेयर में देखने को मिला। बाकी रही बात डिविडेंड की, तो इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी फिलहाल अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट आ जाएगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है निरलॉन लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें एक परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड एंड थर्टी फोर रुपीस का था। अगर निरलॉन लिमिटेड के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है इलेवन रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में ग्यारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा। अब ये डिविडेंड वैल्यू भी काफी ज्यादा अच्छा है एंड अगर आप कंपनी के शेयर प्राइस के साथ में ग्यारह रुपए का डिविडेंड कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा एक काफी बेहतरीन अनाउंसमेंट किया गया है। और इसको देने की भी एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है अभी फिलहाल अपकमिंग में है।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है आइनॉक्स विंड लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है ऑलमोस्ट हमें फ्लैट क्लोज होता हुआ देखने को मिला। टू बी प्रिसाइज 0.22% के एक छोटे से करेक्शन के साथ में ये कंपनी का शेयर आज क्लोज हुआ और जो शेयर का क्लोजिंग प्राइस था 609 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो आइनॉक्स विंड लिमिटेड ने जो है यहाँ पे stock Bonus काफी पहले अनाउंस किया था थ्री इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको तीन शेयर्स एज अ Bonus मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीन शेयर्स का Bonus दिया जाएगा। एंड आइनॉक्स विंड ने जो है इस Bonus को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट पहले एटीन्थ ऑफ मे की रखी थी, अब इसको मॉडिफाई कर दिया है और रिवाइज करके पोस्टपोन करके ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ मे यानी कि 25 मई की रख दी गई है। तो आपके पास में 25 मई तक का टाइम है अगर आपको आइनॉक्स विंड के शेयर को परचेस करना हुआ, ताकि यहाँ पे आपको इसके Bonus का बेनिफिट मिल पाए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है बेलेक्सी फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे लगभग चार परसेंट की करेक्शन हमें देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था सिक्स हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो बेलेक्सी फार्मास्यूटिकल्स ने जो है यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है टू इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी के दो शेयर्स हैं तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। बेसिकली आपके पास में इस कंपनी के जितने भी शेयर्स होंगे आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे पांच पांच शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो थर्टीएथ ऑफ मे यानी कि तीस मई की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है BEL यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड। BEL के शेयर के अंदर में आज के ट्रेडिंग सेशन पे हमें चार परसेंट की शानदार तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था टू हंड्रेड एंड फोर्टी सेवन रुपीस का था। अब कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट को कवर करने से पहले एक छोटी सी अपडेट को यहाँ पे कवर कर लेता हूं। प्रभुदास लीलाधर ने जो है BEL के शेयर के ऊपर में एक बाइंग रिकमेंडेशन शेयर किया था कल के दिन एंड वहां पे जो टारगेट दिया गया था टू फिफ्टी रुपीस का दिया गया था, ऑलरेडी two forty seven forty eight rupees तक आ चुका है, तो ऑलमोस्ट ये टारगेट अचीव हो चुका है। एंड यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर जो है इस टारगेट को हमें इंक्रीज करता हुआ भी देखने को मिलेगा, तो, तो इस चीज पे जो है जरूर से आपकी नजर बना करके रखिएगा। भारत इलेक्ट्रॉनिक्स का जो शेयर है इसको जरा फोकस के अंदर में रखिएगा एंड आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कीजिएगा। बाकी अगर कंपनी के ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स ने जो है यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करके रखी है ट्वेंटियथ ऑफ मे को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस है वो डिविडेंड एंड साथ ही साथ में क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को लेकर के रहने वाला है। अब आपको एक चीज बताता हूं, BEL गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी है यानी कि पीएसयू यूनिट है, आप कह सकते हैं पीएसयू कंपनी है। अब यहाँ पे भारत इलेक्ट्रॉनिक्स जो है बेशक अपने डिविडेंड में अप्रिसिएशन ना करे, यानी कि डिविडेंड पास्ट में कंपनी जितना देती आ रही है उतना ही डिविडेंड अनाउंस करे, डिविडेंड से यहाँ पे फर्क नहीं पड़ेगा। मेन चीज है कंपनी के क्वार्टर फोर रिजल्ट्स। अगर हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कंपनी के क्वार्टर फोर के अंदर में ग्रोथ देखने को मिल जाता है तो डेफिनेटली BEL के शेयर के अंदर में आपको एक मैसिव रैली देखने को मिल जाएगी। Because सभी को पता है जो पीएसयू यूनिट्स होते हैं इनके पास में रिजर्व्स की कमी होती नहीं है, ये डिविडेंड भरपूर बांटते रहते हैं, बट मेन चीज़ है यहाँ पे ग्रोथ हमें ज़्यादा देखने को नहीं मिलती। तो जो भी पीएसयू यूनिट यहाँ पे बेशक डिविडेंड अच्छा ना भी दे, ग्रोथ अगर अच्छी रिपोर्ट कर देता है उस कंपनी के शेयर पे हमें एक मैसिव रैली देखने को मिलती ही मिलती है। तो जरूर से BEL के क्वार्टर फोर के अंदर में कंपनी का नेट प्रॉफिट चेक कीजिएगा, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे कितना ग्रो हो रहा है, 15-20% से ज्यादा ग्रो होता है तो डेफिनेटली BEL के शेयर के अंदर में आपको एक अच्छा मोमेंटम अपसाइड में देखने को मिल जाएगा। तो जरूर से भारत इलेक्ट्रॉनिक्स के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा और खासकर 20 मई के दिन इस कंपनी के शेयर के ऊपर में आपकी नजर बना के रखिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की, एंड ये वही बैटरी सेक्टर की किंग कही जाने वाली Exide Industries है। आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे लगभग एक परसेंट की तेजी हमें देखने को मिली थी और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था फोर हंड्रेड सेवेंटी सेवन रुपीस का था। अब Exide Industries की तरफ से एक इंपॉर्टेंट अपडेट निकल करके आ रही है। अगर इसको मैं कवर करूं तो प्रभुदास लीलाधर करके जो एक जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, and I am damn sure आप लोगों ने भी प्रभुदास लीलाधर का नाम डेफिनेटली सुना होगा। प्रभुदास लीलाधर ने जो है Exide Industries के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो फोर हंड्रेड नाइंटी फोर रुपीस का दिया है। तो लगभग फोर सेवेंटी सेवन रुपीस से लेकर के फोर नाइंटी फोर रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे प्रभुदास लीलाधर एक्सपेक्ट करके चल रहा है Exide Industries के शेयर के अंदर में। और साथ ही साथ में प्रभुदास लीलाधर ने जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि फोर हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीस का रहेगा। तो फोर सिक्सटी थ्री रुपीस का स्टॉप लॉस देते हुए एक फुल फ्लेज्ड ब्रोकरेज कॉल जो है प्रभुदास लीलाधर ने प्रोवाइड किया है Exide Industries के शेयर के ऊपर में। अब टारगेट और स्टॉप लॉस दोनों ही काफी छोटे हैं एंड ये जो ब्रोकरेज कॉल है ये भी आपके दो से तीन दिन के एक काफी छोटे टाइम फ्रेम के पर्सपेक्टिव से दी गई है। तो अगर आप लोग चाहें तो डेफिनेटली Exide Industries के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। और साथ ही साथ में मैं बता दूं, अगर आप लॉन्ग टर्म विजन रखते हैं तो Exide Industries के शेयर को आप लॉन्ग टर्म के लिए भी होल्ड कर सकते हैं बिना स्टॉप लॉस और टारगेट के। कंपनी फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी स्ट्रांग है एंड कंपनी का जो मेन बिजनेस का सेक्टर है जो कि बैटरीज का है, ये आने वाले टाइम में सीधी सी बात है हमें ग्रो करता हुआ ही देखने को मिलेगा। कहीं ना कहीं देखा जाए काफ़ी अच्छे रिटर्न्स ये कंपनी के शेयर के अंदर में पोटेंशियल है आपको डिलीवर करने के लॉन्ग टर्म के अंदर। तो मैं तो यही सजेस्ट करूंगा, शॉर्ट टर्म का ट्रेड वगैरह छोड़िए, लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप चाहें तो Exide Industries के शेयर को जरूर से आपकी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी इसके अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। इस वीडियो के अंदर में इतना ही रखते हैं। यही नौ स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.